आरिभट्ट से लेकर चंद्रियान तीन तक यूसरो का सफर चुनोतियों से भरा था मगर भारत ने हर बार चुनोतियों को ताक पर रखकर इतिहास रचे हैं अंतरिक्ष और भारत का जिक्राते ही राकेश शर्मा का नाम आना लाजमी है राकेश शर्मा अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारती थे साल था 1984 और दिन था 2 अप्रेल का जब वायू सेना के पाइलेट विंग कमांडर राकेश शर्मा टी सोयूज 11 मिशन के तहट अंतरिक्ष यात्रा पर गए थे वहीं जब राकेश शर्मा अंतरिक्ष में गए थे तो अंतराश्ट्री अंतरिक्ष स्टेशन से अततकालीन प्रदानमंत्री इंद्रा गांधी ने उनसे फोन पर बातचीत भी की थी इस बातचीत के कई क्लिप्स आज भी सोशल मीडिया पर वायरल है परडन लीडर राकेश शर्मा सारे राश्ट का ध्यान आपके तरफ है और हम सब आपको बढ़ाई देते हैं यह एक इतिहासिक कदम है मेरी आशा है कि इससे हमारा देश अंतरिक्ष के प्रती जागरूख होगा और साथ ही हमारे यूवकों को साहसिक कार करने की फेरना मिलेगी प्रशन तो आपसे बहुत से पूचने हैं लेकिन थोड़ी से पूचती हूँ उपर से भारत कैसा दिखता है आपको